Central industrial security force CISF में जो कि आपकी वैकेंसी जारी की गई है। Recruitment of constable fire 2024 post के लिए, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जैसे ही आप ऑफिशियल साइट पे आते हैं, आपको यहाँ पे देखिए इंग्लिश में और हिंदी दोनों में आपको नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाता है। आप इस पर क्लिक करके अपना नोटिफिकेशन यहाँ से रीड कर सकते हैं। हमारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है। पोस्ट का नेम आपका कांस्टेबल फायर मेल कैंडिडेट के लिए रहने वाला है। ओनली मेल कैंडिडेट ही इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। 31 अगस्त 2024 से आपका ऑनलाइन स्टार्ट है। 30 सितंबर 2024 की लास्ट डेट रहने वाली है। फॉर्म को ऑनलाइन आवेदन करने से पहले एक बार नोटिफिकेशन को अवश्य रीड करें। पे स्केल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। लेवल थ्री की पेमेंट रहने वाली है। इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये के बीच आपकी जो कि पेमेंट रहने वाली है। यहाँ पे आपको वैकेंसी डिटेल देखने को मिल जाएगी। पहले आपका स्टेट देखने को मिलेगा, एरिया, उसके बाद किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, आपको यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी टोटल देखने को मिल जाएगी। क्वालिफिकेशन डिटेल की हम जो कि यहाँ पे बात करेंगे, टेन प्लस टू मतलब बारहवीं आपका जो कि कंप्लीट होना चाहिए विथ साइंस सब्जेक्ट के साथ। उसके बाद जो है कि आपको एज लिमिट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। मिनिमम एज जो कि अठारह साल, मैक्सिमम एज तेईस साल। आपकी एज जो कि कैलकुलेट की जाएगी तीस नौ दो हज़ार चौबीस से। वहीं आपको एज रजिस्ट्रेशन भी मिल जाता है आपको कैटेगरी के according. S C S T category से बिलोंग करते हैं तो पाँच साल का आपको आयु में छूट मिलती है। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको तीन साल आयु में छूट मिल जाती है। और भी कैटेगरी वाइज आपको एज रजिस्ट्रेशन देखने को मिल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, candidate will be consider for recruitment in their respective state या union territory. Production of valid यहाँ पे डोमिसाइल आपको देना पड़ेगा, जिसे आप पीआरसी बोलते हैं, परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट, जो कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय जो कि सबमिट करना पड़ेगा। जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस डेट का आपको पीआरसी परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट जो कि आपको सबमिट करना पड़ेगा। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करेंगे फोटोग्राफ से रिलेटेड, जो कि मैं आपको पहले ही बता देना चाहता हूँ। आपका देखिए यहाँ पे रिसेंट का फोटो होना चाहिए, कलर फोटो होना चाहिए, तीन मंथ से जो कि आपका ओल्ड फोटो नहीं होना चाहिए, जिसका डायमेंशन आपको 20 केबी से 50 केबी के बीच में रहना चाहिए, जिसमें फोटो के नीचे आपको डेट मेंशन करना है, जिसे आप डीओपी भी बोल सकते हैं, डेट ऑफ प्रेजेंट। तो यहाँ पे देखिए बताया गया आपको कि the date on which the photograph has been taken must be clearly printed on the photograph. तो आप जो फोटो खींचेंगे उसके नीचे आपको डेट बिल्कुल क्लियर मेंशन होना चाहिए, जिस डेट को आप फोटो ले रहे हैं उसका डेट आप जो कि यहाँ पे मेंशन कर देंगे। Applicant without the date printed on the photograph will be rejected. अगर जिस बच्चे का फोटो के नीचे डेट मेंशन नहीं होगा उसका फॉर्म देखिए यहाँ पे रिजेक्ट हो सकता है।
पूरा जो कि प्रॉपर यहाँ पे मेंशन किया गया है। वही सिग्नेचर की बात करेंगे, आपका सिग्नेचर जो कि जेपीजी फाइल में रहना चाहिए, 10 के बी से 20 के बीच के बीच में आपका सिग्नेचर रहना चाहिए। अब यहाँ से हम ऑनलाइन अप्लाई का प्रोसेस देखेंगे। CISF का ऑफिशियल पोर्टल है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप नोटिफिकेशन को भी रीड कर सकते हैं, अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आप पहले रज-, अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे, उसके बाद अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जो कि यहाँ से वेरीफाई कर देंगे। अगर किसी कारणवश अगर आप रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड अपना भूल गए हैं तो आप यहाँ से फॉरवर्ड करके चीज़ों को प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन वाले टैब पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा रजिस्ट्रेशन पेज जो कि ओपन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन पेज में सबसे पहले अपना बेसिक डिटेल आपको जो कि फिल करना पड़ेगा। सबसे पहले अपना देखिए यहाँ पे नेम फिल करना है, तो क्लास टेन के अकॉर्डिंग अपना यहाँ पे जो कि नेम आप जो कि फिल कर देंगे और जो कि नेम को आप यहाँ पे जो कि कंफर्म कर देंगे। अब यहाँ पे अगर आपने कभी अपना नेम चेंज किया है उस केस में आप येस कर सकते हैं। जो नेम आपने चेंज किया है आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। अगर आपने अपना नेम कभी चेंज नहीं किया उस केस में आप यहाँ पे नो कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए फादर नेम फिल करना है, फादर नेम को जो कि आप यहाँ पे फिल कर देंगे। सारा जो कि आपको बेसिक डिटेल है जो कि आपके मार्कशीट पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे मदर नेम फिल करेंगे, मदर नेम को जो कि यहाँ पे कंफर्म कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे कैलेंडर वाले ऑप्शन पे, तो यहाँ पे आपको देखिए लिस्ट मिल जाएगी। अपना पहले ईयर सेलेक्ट करेंगे, मंथ की एंट्री करेंगे और उसके बाद जो कि डेट की एंट्री कर देंगे। सेम इसी तरीके से अपने डेट ऑफ बर्थ को जो कि आप यहाँ पे वेरीफाई करेंगे। पहले आप अपना ईयर सेलेक्ट करेंगे, मंथ की एंट्री करेंगे, डेट की एंट्री यहाँ से कर देंगे। उसके बाद अपना जेंडर बताएंगे, मेल या फीमेल। तो यहाँ पे फॉर्म जो कि सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए है, तो इस केस में आप मेल ही सेलेक्ट रख-, रखेंगे। कैप्चर कोड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, इसकी एंट्री करेंगे, सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपको देखिए कॉन्टैक्ट डिटेल जो कि फिल करना है। सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर आप यहाँ फिल करेंगे, मोबाइल नंबर को वेरीफाई कर देंगे। उसके बाद ईमेल आईडी फिल करेंगे, उसके बाद ईमेल आईडी को यहाँ पे जो कि आप कंफर्म कर देंगे। आपको यहाँ पे देखिए डिक्लेरेशन का ऑप्शन मिलेगा, I agree वाले टैब पे जो कि आप चेक मार्क कर देंगे। कैप्चर कोड आपको देखने को मिलेगा जिसकी एंट्री आप यहाँ पे करेंगे, सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा रजिस्ट्रेशन पेज जो कि यहाँ से कंप्लीट हो चुका है और हमारे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे हमें रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भी प्राप्त हो चुका है। तो अब जो कि हम फॉर्म को लॉगिन करेंगे। रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड प्राप्त होने के बाद आपको यहाँ पे देखिए वेरीफाई मोबाइल और ईमेल का टैब मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको प्राप्त हुआ था उसकी एंट्री इसमें करेंगे और जनरेट ओटीपी वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पे आपको ओटीपी प्राप्त होगा जिसे आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पे हमें जो कि ओटीपी प्राप्त हो चुका है। जैसे पहले मोबाइल नंबर की बात करेंगे, फोर डिजिट का हमें जो कि ओटीपी प्राप्त हुआ इस तरीके से फिल करेंगे, वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देंगे, your mobile number is verified. इसी तरीके से ईमेल आईडी को जो कि हम फिल करेंगे तो ईमेल आईडी से जो ओटीपी हमें प्राप्त हुआ उसकी एंट्री इस तरीके से करेंगे, वेरीफाई ओटीपी वाले टैब पे क्लिक करेंगे। हमारा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों जो कि यहाँ से वेरीफाई हो चुका है।
फिर से जो कि हम ऑफिशियल साइट पे आएंगे, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वेरीफाई करने के बाद कांस्टेबल फायर 2024 मेल वाले टैब पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करेंगे, जो पासवर्ड आपको ईमेल आईडी पे प्राप्त हुआ है उसे जो कि यहाँ फिल करेंगे। कैप्चर कोड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, स्क्रीन टिक करेंगे, सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे फॉर्म को लॉगिन करने के लिए। हमारा फॉर्म देखिए यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। Candidate can apply for constable fire male, आपको यहाँ पे क्लिक कर टू अप्लाई का टैब मिल जाएगा, आप जो कि इस पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पे देखिए इंस्ट्रक्शन का डिटेल देखने को मिल जाएगा। सेम फोटोग्राफ से रिलेटेड सारी बातें वही बताई हैं गई हैं जो मैंने आपको नोटिफिकेशन में बताया कि फोटोग्राफ में आपको जो कि डेट मेंशन करना है, जिसे डीओपी बोलते हैं। जिस डेट को आप अपना फोटो ले रहे हैं उसका डेट आप जो कि आपसे मेंशन कर देंगे। नीचे आप आएंगे, आपको यहाँ पे देखिए कंटिन्यू का टैब देखने को मिल जाएगा, आप जो कि इस पर क्लिक कर देंगे। फॉर्म को आपको देखिए यहाँ पे फोर स्टेप में कंप्लीट करना है। यहाँ पे आपको डिटेल देखने को मिल जाएगी जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम फिल किया था। अब यहाँ पे आप कैटेगरी बताएंगे, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, general, E W S, O B C, S C, S C, S T, तो अपने कैटेगरी को इस तरीके से जो कि आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेशनलिटी में आपका इंडियन जो कि सेलेक्ट ऑटोमेटिक रहेगा। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन अगर ten plus two with science subject के अलावा आपके पास कोई ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है, पीएचडी है, तो आप जो कि उसे यहाँ प्रोवाइड कर सकते हैं। नहीं तो मिनिमम क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू मतलब बारहवीं और आपका जो है साइंस सब्जेक्ट के साथ होना चाहिए, ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हमारा ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो हम ग्रेजुएशन सेलेक्ट करेंगे। और जो कि आपका यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल जो है कि टेन प्लस टू मतलब आपका यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा with science subject subject science subject के साथ तो आपका सेलेक्ट रहेगा। यहाँ पे रिलीजन जो जिस भी धर्म से आप बिलोंग करते हैं आपको यहाँ पे लिस्ट मिल जाएगी, अपने अकॉर्डिंग से जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं। ज्वाइनिंग डेट आपको बताना होगा, डिस्चार्ज डेट बताना होगा। अगर नहीं है सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। अगर आपको यहाँ पे देखिए एज रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता है उस केस में आप यस कर सकते हैं कि आपको एज रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता है, आप यहाँ पे जो कि यस कर सकते हैं। ये आपका जो कि इनेबल नहीं हो रहा है क्योंकि अगर आप कैटेगरी यहाँ से चेंज करेंगे तो ये वाला ऑप्शन जो कि इनेबल हो जाएगा। जैसे हम एससी कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं तो आपका इनेबल हो जाएगा, तो आप बता सकते हैं आप एससी कैटेगरी से एज रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं या ई एस एम से लेना चाहते हैं, तो आपके यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। वहीं आपसे पूछा जा रहा है कि अगर आप बिलोंग करते हैं मिलिटेंट्स या नक्सलाइट अफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट से तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं और अपना स्टेट बता सकते हैं और नक्सलाइट डिस्ट्रिक्ट आप बता सकते हैं। नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। अगर आप हिल एरिया से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं और जो कि अगर नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट, आपको डोमिसाइल स्टेट आपको बताना है, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग कर रहे हैं अपना डोमिसाइल स्टेट आपको यहाँ पे जो कि सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे देखिए हमारा डिस्ट्रिक्ट इसलिए नहीं ले रहा था क्योंकि एज रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन था यहाँ पे इनेबल था। यहाँ पे जब हमने नो किया तो देखिए यहाँ पे हमारा डोमिसाइल स्टेट भी ले लिया। अब डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे फिल करना है, डिस्ट्रिक्ट जो कि आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। यहाँ पे आप अगर आप माइग्रेंट है एक स्टेट से अगर किसी अदर स्टेट में जो कि माइग्रेंट है तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं और किस स्टेट से आप माइग्रेंट हुए उसकी डिटेल यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे रिजर्वेशन चाहिए तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं और उस स्टेट की डिटेल आप प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर नहीं, अगर आप माइग्रेंट नहीं हैं तो उस केस में आप यहाँ पे सिंपली नो कर देंगे। यहाँ पे विजुअल आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, अगर आपके शरीर पे जले का निशान हो, कट का निशान हो और मोल का निशान तो आप उसकी एंट्री कर सकते हैं। आपको मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन आपको यहाँ पे दो देखिए फिल करना होगा। यहाँ पे परमानेंट एड्रेस डिटेल जो कि फिल करेंगे, पहले जो कि अपना यहाँ पे विलेज आप फिल कर देंगे, अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग ही अपनी डिटेल आप जो कि यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद जो कि आप यहाँ पे पोस्ट की एंट्री कर देंगे, एड्रेस लाइन टू में अपने पोस्ट की एंट्री आप यहाँ पे कर देंगे। उसके बाद जो कि आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट जो कि आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे कैलेंडर के माध्यम से अपना पिन कोड यहाँ फिल कर देंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस अगर सेम है तो आप यहाँ पे चेक मार्क कर देंगे। अगर आप अलग अलग फिल करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए date on which photograph has been taken, जिस डेट को आप अपना फोटोग्राफ ले रहे हैं उसका डेट आपको यहाँ पे जो कि मेंशन करना है। जैसे हम आज के दिन ऑनलाइन स्टार्ट हुआ है, तीस तारीख को ही अगर हम अपना फॉर्म फिल कर रहे हैं या फोटो ले रहे हैं तो उस डेट को ही फिल कर देंगे। यहाँ पे देखिए इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस, यही डेट जो कि आप सेम अपने फोटोग्राफ पे ही रखेंगे। दोनों जगह आपका फोटोग्राफ और का डेट जो कि सेम होना चाहिए, मिसमैच नहीं होना चाहिए। इस डेट को ही आप फोटोग्राफ पे मेंशन करेंगे। आगे आपको यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि जो डेट है आपका फोटोग्राफ पे क्लियरली मेंशन होना चाहिए, उस केस में आप येस वाला ऑप्शन ही सेलेक्ट रखेंगे। यहाँ पे आपसे देखिए कभी कोर्ट द्वारा आपको जो कि कन्विक्टेड किया गया हो, कभी आपको अरेस्ट किया गया हो, कभी आपका कोई क्रिमिनल केस पेंडिंग है, तो आप यहाँ पे येस या नो में आंसर कर सकते हैं। I have read वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, आप जो कि इसे चेक मार्क करेंगे, सेव एंड प्रीव्यू वाले सेक्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पे देखिए प्रिंट प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लेंगे कि फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि न हो। आपको यहाँ पे देखिए अगर आपका सारा डाटा ठीक है तो आप यहाँ पे चेक मार्क कर देंगे। उसके बाद अगर आपको फॉर्म में कोई त्रुटि लगती है तो आप एडिट एप्लीकेशन टैब वाले पर क्लिक करके चीज़ों को करेक्ट कर सकते हैं। हमारा सारा डाटा ठीक है, उस केस में हम फाइनल सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा फॉर्म देखिए यहाँ से फाइनल सबमिट हो चुका है। अब जो कि मैं हमें जो कि डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, सबसे पहले एज प्रूफ के लिए क्लास टेंथ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा, जो कि पीडीएफ फाइल में रहना चाहिए। मैक्सिमम साइज एक एमबी तक रखा गया है। चूज फाइल पे क्लिक करके यहाँ से जो कि अपने क्लास टेंथ के मार्कशीट या सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। उसके बाद आप जो कि यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल जैसे टेन प्लस टू बारहवीं की जो कि मार्कशीट और सर्टिफिकेट, अगर एक मार्कशीट है या दो मार्कशीट है तो दोनों को आप मर्ज करके पीडीएफ फाइल में एक एक एमबी तक जो कि आप चूज फाइल पर क्लिक करके यहाँ से अपलोड कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर फोटोग्राफ अपलोड करना है, जिसमें आपको यहाँ पे देखिए मेंशन भी किया गया है, आपका फोटो जो कि तीन मंथ से जो कि ओल्ड नहीं होना चाहिए, जिसपे डेट भी मेंशन आपका होना चाहिए। तो चूज फाइल पे आप क्लिक करके यहाँ से अपलोड करेंगे। अब हम बताएंगे फोटो आप कैसे बना सकते हैं।
पेंट में देखिए हम फोटोग्राफ को इस तरीके से ओपन करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे छोटा सा कर्सर मिलेगा, आप इसे जो कि इस तरीके से नीचे कर देंगे, जहाँ पे आपको डेट मेंशन करना है। आपको ए वाले टैब पे क्लिक करेंगे जिसे हम टेक्स्ट बोलते हैं, इसे जो कि आप यहाँ पे लाएंगे। अगर आपको ज़्यादा छोटा लग रहा है तो आप यहाँ से देखिए छोटा बड़ा कर सकते हैं साइज़। तो इस तरीके से जो कि आप सेलेक्ट करेंगे, इसे जो आप छोटा बड़ा अपने अकॉर्डिंग जो इस तरीके से आप कर लेंगे। आप जो कि यहाँ पे मेंशन करेंगे डी ओ पी, जिस दिन आप डेट ले रहे हैं उसे फिल करेंगे, थोड़ा सा आप एक स्पेस देंगे, उसके बाद अपना जो कि इस तरीके से डेट मेंशन कर देंगे। जैसे आज के दिन ही जो कि हम डेट फॉर्म को फिल कर रहे हैं, फोटो अपना खींच ले कर खींच ले रहे हैं, तो इस तरीके से जो कि आप फिल करेंगे। और इसे जो कि अगर आप ऊपर नीचे करना चाहें तो जो कि इस तरीके से ऊपर नीचे कर सकते हैं। अगर आप इसे बॉटम करना चाहें, पूरे को सेलेक्ट करके आप इस तरीके से बोल्ड भी कर देंगे। अगर आप इसे बीच में लाना चाहें तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा छोटा सा कर्सर, इसके माध्यम से जो कि आप अगर आप स्पेस देना चाहें तो भी आप स्पेस के माध्यम से भी देखिए इस तरीके से आ जाएगा। इसी फोटोग्राफ को जो कि आप यहाँ पे क्रॉप वाले टूल पे आएंगे, क्रॉप वाले टूल पे आने के बाद आप जो कि इस तरीके से फोटोग्राफ को जो कि अपने इस तरीके से आप जो कि क्रॉप कर लेंगे। क्रॉप करने के बाद जो कि आप फाइल वाले पे जाएंगे, यहाँ पे आपको जेपीजी का ऑप्शन मिलेगा। जेपीजी फाइल को सेलेक्ट करके अपने फॉर्म को जे सॉरी फोटो को जो है कि जेपीजी फाइल में सेव करके अपने डेस्कटॉप पे रख देंगे, जहाँ से आप इसे अपलोड कर देंगे। हमने देखिए सारे डॉक्यूमेंट को जो कि इस तरीके से अपलोड कर लिया है। अगर आप व्यू करके देखना चाहें तो आप यहाँ से देख, देख भी सकते हैं और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा फॉर्म देखिए यहाँ पे फाइनल सबमिट हो चुका है। अगर आप प्रिंट प्राप्त करना चाहें, प्रिंट एप्लीकेशन का टैब है, आप इस पर क्लिक करके अपना फाइनल प्रिंट जो कि प्राप्त कर सकते हैं, जिसे आप सेव करके रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। अगर आप जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे फीस पेमेंट का टैब देखने को मिल जाता। उसके बाद आप फीस पेमेंट करेंगे तो ही आपको देखिए फाइनल प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। I hope जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें। Thank you for watching this video.